नमस्कार, MH One प्राइम देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ वरुण गोयल। पंजाब चुनाव 2022 लगातार दिलचस्प हर बदलते दिन के साथ होता जा रहा है। मल्टी कॉर्नर फाइट दिखाई दे रही है। BJP यहां पर एक चुनौती पेश कर रही है। हमारे साथ आज बेहद खास मेहमान मौजूद हैं, वो भारत सरकार के मंत्री हैं। पंजाब चुनाव में उन्हें भाजपा की ओर से यहां पर जिम्मेदारी दी गई है, प्रभारी बनाकर भेजा गया है। Gajendra Singh Shekhawat जी हमारे साथ मौजूद हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
जी सर, आप यहाँ पर कैंप कर रहे हैं, लगातार घूम रहे हैं, पूरा पंजाब आप एक तरह से ट्रैवल कर रहे हैं, क्या सेंस महसूस कर पा रहे हैं पंजाब में?
देखिए, पंजाब बदलाव चाहता है। पंजाब कांग्रेस के शासन से जो पिछले पाँच साल का था उससे दुखी है, और साथ ही साथ जो पिछले दस साल तक जो उससे पहले शासन था उस शासन के अगुवा लोगों के भ्रष्टाचार को भी और आम जनता के प्रति उदासीनता को भी अभी तक नहीं भूला है। जो नई पार्टी के रूप में पिछले दस साल से यहाँ अपने कदम जमाने, अपने पांव जमाने, अपने आप को स्थापित करने और दिल्ली से बाहर लेने का प्रयास केजरीवाल साहब के नेतृत्व में कर रही है। दिल्ली में उनके फेलियर को लेकर के भी पंजाब की जनता, क्योंकि दिल्ली का और पंजाब का एकदम अटूट रिश्ता है, रोज ही पंजाब के लोग दिल्ली में आते जाते रहते हैं, वहाँ के समाचार, नातेदार, रिश्तेदार सबके वहाँ हैं। लोग दिल्ली के हालात को और जो उनके एम्प्टी प्रोमिसेस को भली भांति समझते और जानते भी हैं। और पंजाब क्योंकि कृषि प्रधान सूबा है, पंजाब की आत्मा देश की तरह खेतों में निवास करती है, तो पंजाब के लोग, गांव के साधारण व्यक्ति, सामान्य मानवी, कृषि, इन सब के जीवन में परिवर्तन लाने के लिए माननीय प्रधानमंत्री जी ने जो पिछले सात साल में काम किया है उसको लेकर के अब ये मानने लगे हैं कि पंजाब की इस दुरावस्था से निकालने के लिए पंजाब की एकमात्र पंजाब के पास विकल्प है और आवश्यकता है, वो है पंजाब में डबल इंजन की सरकार बने।
शेखावत सर, जब हम आपको सुनते हैं यहाँ की प्रेस कॉन्फ्रेंस में, जब आप जीएसडीपी की बात करते हैं, आप सूचकांक की बात करते हैं गुणवत्ता की कि उसमें पंजाब कहाँ खड़ा है, ये विषय क्या पंजाब की पब्लिक समझ पा रही है? ये जो आप बातें बता रहे हैं, ये मैसेज वहां तक पहुंच रहा है क्या?
निश्चित रूप से। देखिए, आज पंजाब के आम जनता को यदि आप कुछ विषयों पर कुरेदने की कोशिश करेंगे, समस्याओं की चर्चा करेंगे, तो जो पहले चार पांच विषय जिन पर कोई व्यक्ति बात करेगा वो ड्रग होगा, वो बेअदबी होगा, वो रोजगार होगी, और पांचवा विषय उसमें निश्चित रूप से होगा माफिया, और माफिया के बाद का जो बिंदु जिस पर पंजाब का व्यक्ति बात करेगा वो होगा पंजाब पर बढ़ता हुआ कर्ज और पंजाब में आ, की, की डूबती हुई अर्थव्यवस्था। गांव में बैठा व्यक्ति भी आज जिस तरह से सोशल मीडिया से, आपके टीवी चैनल से कनेक्टेड है, और वो जब पंजाब के वास्तविक हालात को समझता है तो निश्चित रूप से उसके मन में भी ये भय है, आशंका है कि पंजाब जैसा खुशहाल प्रदेश जो कभी देश में एक नंबर का सूबा हुआ करता था, वो आज पिछड़ते पिछड़ते सोलहवें, सत्रहवें नंबर पर है। पंजाब जैसा प्रदेश जो डेवलपमेंट पैरामीटर्स, इंडिकेटर्स पर जो पहले पायदान के प्रदेशों में से होता था, वो आज पिछड़ करके ग्रोथ रेट की दृष्टि से सबसे नीचे के पायदान पर पहुँचा। निश्चित रूप से जनता उसको लेकर के आशंकित भी है, सशंकित भी है और उसके समाधान के विकल्प के रूप में भारतीय जनता पार्टी और केंद्र की ताकतवर सरकार की तरफ देखती है।
शेखावत साहब, क्योंकि BJP 23 सीटों पर चुनाव लड़ती रही और लंबे समय तक लड़ती रही, फिर उसमें से एक बार तो बहुत सीटें जीती, पिछली बार तीन सीटें ही जीत पाई और अब कुछ दिन पहले एक इमेज बन गई BJP की या जो बना दी गई यहाँ पर। ऐसे में पूरे प्रदेश में चुनाव लड़ना, इतने बड़े पैमाने पर चुनाव लड़ना, संभावनाएँ कुछ हैं? मतलब इसमें दो बातें हैं कि भाई 22 में BJP कोशिश कर रही है, चुनाव 27 का लड़ रही है, ऐसा है क्या?
देखिए, मैं एक बात स्पष्ट करना चाहता हूं। भारतीय जनता पार्टी विचारधारा के आधार पर राजनीतिक क्षेत्र में काम करने वाला संगठन है और केवल चुनाव लड़ना या चुनाव के तरह ही समय ही सक्रिय होना ये भारतीय जनता पार्टी की न तो परंपरा है और न रीति नीति है। जहां कहीं भी भारतीय जनता पार्टी काम करती है, सभी जगहों पर BJP का कार्यकर्ता पूरी निष्ठा के साथ में, समाज के साथ में जुड़ाव रख करके उसकी समस्याओं के समाधान के लिए उसके साथ अपना कनेक्ट बनाते हुए काम करता है। बेशक हम पंजाब में चुनाव नहीं लड़ते थे, बाईस तेईस सीटों तक ही हम अपने आप को सीमित रखा था। उसके क्यों और कारणों की भूमिका में मैं नहीं जाना चाहता, लेकिन पंजाब में भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता पंजाब के सभी जिलों में, सरकारी जिलों में भी और भारतीय जनता पार्टी के अनुरूप जो सांगठनिक जिले बने उन सब जिलों में, जिले पे, मंडल पे, विधानसभा स्तर पर और उसके नीचे भी शक्ति केंद्र और बूथ के स्तर पर भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता काम कर रहा था। मैं एक आपको उदाहरण देना चाहता हूं। जब कोविड की आपदा आई थी प्रारंभ के समय में, पहले दौर के समय में, अप्रैल मई जून के महीने में माननीय प्रधानमंत्री जी ने अपने कैबिनेट के साथियों को कुछ जिम्मेदारी दी थी। अलग अलग प्रदेशों के लोगों से बात करना, वहां के डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन से बात करना, डीसी से बात करना, एसएससी पी से बात करना, वहां के यंग ऑफिसर्स से बात करना और उसके साथ साथ में भारतीय जनता पार्टी के काडर से भी बातचीत करना, ताकि लोगों को जो है हम दुख तकलीफ से बचा सकें। संयोग से मुझे पंजाब की जिम्मेदारी उस समय मिली थी और मुझे बहुत प्रसन्नता होती थी जब मैं ये देखता था कि जब सारी दुनिया की पॉलिटिकल पार्टीज हाइबरनेशन में चली गई हैं, सब लोग अपने आप को बचाने के लिए घरों में छुपे हुए थे, तब वो जो भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता राष्ट्रीय अध्यक्ष और प्रधानमंत्री जी की प्रेरणा से राष्ट्रीय अध्यक्ष से लेकर के बूथ तक का कार्यकर्ता जो जमीन पर धरातल पर सक्रिय था, वो जो अन्य प्रदेशों में था उसी ताकत, ऊर्जा, आत्मविश्वास और संकल्प के साथ में इस पंजाब में भी खड़ा था।
और ये इस बात का परिचायक है कि बेशक चाहे हमने चुनाव लड़े हों, न लड़े हों, लेकिन हमारी संगठन की ताकत थी और उस संगठन की ताकत पर ही हम लोग चुनाव लड़ रहे हैं। यदि कहीं भी इसमें किसी भी तरह की आशंका होती तो जिस तरह से समूहों के समूह, कांग्रेस, अकाली दल, आम आदमी पार्टी, अन्य विचारधाराओं के लोग भारतीय जनता पार्टी में जिस तरह से सम्मिलित हो रहे हैं, वो शायद नहीं हो पाता। भारतीय जनता पार्टी पहले तेईस सीट पर चुनाव लड़ती थी, अभी बहत्तर, तिहत्तर सीटों पर चुनाव लड़ रही है और उससे भी आगे बढ़कर के 117 सीट में जहाँ भारतीय जनता पार्टी के सहयोगी दल, लोक कांग्रेस पार्टी, पंजाब लोक कांग्रेस पार्टी, आदरणीय कैप्टन साहब की अगुवाई में, आदरणीय ढिंडसा साहब की अगुवाई में संयुक्त अकाली दल, ये दोनों के प्रत्याशी भी जहाँ खड़े हैं, हम पूरी सभी सीटों पर पूरी ताकत के साथ चुनाव के मैदान में डटे हैं और अप्रत्याशित परिणाम आएँगे।
सर, ये जो आपने बताया कि इतने लोग ज्वाइन कर रहे हैं, जब आप प्रभारी बने, आपको ड्यूटी मिली, उसके बाद जैसे ये मैसेज आता था BJP की ओर से कि एमिनेंट पर्सनालिटी ज्वाइन करने वाली है, तो मीडिया में हलचल थी, अब कौन? और आपके विरोधी बार बार ये कहते रहे कि आर्म ट्विस्टिंग हो रही है, बाह मरोड़ी जा रही है, ऐसे करके लोगों को बुलाया जा रहा है।
<laughs> देखिए, मुझे लगता है कि विरोधियों के पास में अपने आप के को सांत्वना देने के लिए और अपने फेस सेविंग के लिए इसके अतिरिक्त उनके पास में और कोई विषय भी नहीं है। ये कहते थे कि आर्म ट्विस्टिंग हो रही है, ये कहते थे कि एजेंसीज का इस्तेमाल हो रहा है और उससे आगे बढ़ करके कहते थे कि टिकट का लोभ दे करके ला रहे हैं। लेकिन कल तक जब पंजाब के इतनी एमिनेंट पर्सनालिटीज, जिन्होंने पंजाब के ऐसे युवा जिन्होंने अपना जीवन का गोल्डन पीरियड जो है वो वो समाज में इस अपेक्षा के साथ में कि उनको काम करने का अवसर मिलेगा, उन्होंने कांग्रेस में या दूसरी पार्टीज में दिया। ऐसे लोग जो तीन तीन चार चार पीढ़ी के कांग्रेस पार्टी के समर्थक थे, वो भी छोड़ करके भारतीय जनता पार्टी में आ रहे हैं। मुझे लगता है कि अब ये टिप्पणियाँ जो है ये न तो समीचीन रही हैं और न प्रासंगिक ही रही हैं।
कैप्टन अमरिंदर सिंह यहाँ पर साढ़े चार साल रहे, एक एंटी इनकम्बेंसी की बात होती है या फिर कांग्रेस रूल की बात होती है, BJP अपने स्तर पर संघर्ष करती रही, उन मुद्दे उठाती रही, उन्हीं कैप्टन अमरिंदर सिंह के साथ गठबंधन करके चुनाव में जाना, पब्लिक के बीच में जस्टिफाई कर पा रही है पार्टी उनके साथ गठबंधन?
देखिए, कैप्टन साहब के साथ में हमारा गठबंधन नेशनल सिक्योरिटी के परिप्रेक्ष्य में कैप्टन साहब ने हमेशा जो है अपना एक क्लियर स्टैंड रखा। पंजाब और पंजाब के हित को लेकर के पंजाब में जो है सामाजिक सद्भाव बना रहे, जो कि शांति ही प्रगति का आधार है, जैसा हम सब लोग जानते हैं, ये बना रहे, इसको सुनिश्चित करना उनकी हमेशा से प्राथमिकता रही है।
हम इन दो बिंदुओं पर मूलतः पंजाब जो है, पंजाब लोक कांग्रेस का, कांग्रेस पार्टी और कैप्टन साहब के साथ में खड़े हैं और यही दो मूल बिंदु जो हैं, ये पंजाब के भविष्य की फाउंडेशन है।
क्या क्या BJP इस तरह का मैसेज पंजाब में एक देना चाहती है या इस मुद्दे पर चुनाव लड़ रही है कि पंजाब बॉर्डर स्टेट है और यहाँ पर जो केंद्र जैसी केंद्र में जो सरकार है उसका मजबूत सपोर्ट चाहिए?
देखिए, निश्चित रूप से जैसा मैंने कहा कि पंजाब के लोगों की जो चिंता है, उस चिंता में पहली चिंता, और वो चिंता स्वाभाविक भी है। दो दशक तक लगभग जिस तरह के आतंकवाद की तपिश और झुलस यहाँ के लोगों ने देखी है, जिस तरह से समाज को बांटने के षड्यंत्र यहाँ हुए, उसको उन्होंने देखा है। और सीमा पार प्रायोजित आतंकवाद जिस तरह से पंजाब ने भोगा है, पंजाब के लोग ये चाहते हैं कि सीमा सुरक्षित रहे और ये सद्भाव बना रहे, और इसके लिए नरेंद्र मोदी जी के सक्षम नेतृत्व पर उनकी न केवल आस्था और विश्वास है, अपितु भरोसा भी उसी पर है।
शेखावत साहब, बाकी सभी पार्टियों ने सीएम चेहरे अनाउंस कर दिए, यहाँ तक कि किसान संगठनों की ओर से भी चेहरा है, सिर्फ आपके अलायंस की ओर से नहीं है। क्या इसका कोई नेगेटिव पॉजिटिव है?
देखिए, मैंने जैसा मैंने पहले भी कुछ इंटरव्यूज में, चर्चाओं में कहा कि भारतीय जनता पार्टी में ये परंपरा नहीं है। हमने जहां कहीं भी पहली बार सरकार बनाने के लिए चुनाव लड़ा होगा या जहां कहीं भी हमने बहुत लंबे अरसे के बाद में सरकार बनाने की अपेक्षा के साथ में चुनाव लड़ा होगा, वहां कभी हमने इस तरह के चेहरों की राजनीति नहीं की। मैं उदाहरण देना चाहता हूं आपको, पिछले बार ही जब हम उत्तर प्रदेश में जो 25 साल बाद में चुनाव लड़ रहे थे, तब क्या किसी ने कल्पना की थी कि योगी आदित्यनाथ मुख्यमंत्री होंगे? त्रिपुरा में जब हम पहली बार सरकार बनाने के बाद के लिए पिछली बार चुनाव लड़ रहे थे, तब क्या किसी ने सोचा था कि विप्लव देव मुख्यमंत्री होंगे? जब हमने महाराष्ट्र में शिवसेना से तीन दशक का समझौता तोड़ के टूटा और उसके बाद जब हम चुनाव लड़ रहे थे, तो तब क्या किसी ने सोचा था या हमने चेहरा दिया था कि देवेंद्र फडणवीस मुख्यमंत्री होंगे? हरियाणा में जब खट्टर साहब पहली बार BJP चुनाव लड़ रही थी, तब क्या किसी ने सोचा था कि खट्टर साहब मुख्यमंत्री होंगे? भारतीय जनता पार्टी में यह परंपरा नहीं है। लोकतांत्रिक पार्टी है, विधायक चुने जाएंगे, विधायक अपना नेता चुनेंगे, नेता जो है उस पर पार्लियामेंट्री बोर्ड मोहर लगाएगा और वो भारतीय जनता पार्टी का चुनाव का चेहरा होगा।
लेकिन सब दूसरी पार्टियों ने चेहरे दिए हैं, राहुल गांधी आए, बड़ा कार्यक्रम हुआ, उन्होंने कहा कि गरीब घर का चेहरा चरणजीत सिंह चन्नी, वो पार्टी की ओर से चेहरा होंगे। चैलेंज है।
मैं मानता हूं, मैं एक प्रश्न करना चाहता हूं कि आपको निश्चित रूप से कांग्रेस के पीसीसी प्रधान की पत्नी ने एक टिप्पणी की है, उसको जरूर देखना चाहिए
जी।
और फिर तय करना चाहिए कि वो कितने गरीब हैं। जो ये उनके परिवार के सदस्यों पर जिस तरह की कार्रवाई हुई, उन्होंने जैसा मैंने मीडिया में पढ़ा है, उन्होंने जिस तरह से कन्फेस किया है, और जो अरबों रुपए के लेन देन के कागजात उनके घर से मिले हैं, अब वो कितने गरीब हैं ये तो पंजाब की जनता ही तय करने वाली है।
राहुल जी बता रहे हैं ना कि वो गरीब है।
नहीं, ये पंजाब की जनता तय करेगी कि वो कितने गरीब हैं और गरीबों के मसीहा हैं। लेकिन ये तय बात है, पहले आम आदमी पार्टी ने चेहरा चुने जाने के लिए एक प्रक्रिया ऐसा अनाउंस किया, बाद में कांग्रेस पार्टी के लीडर्स ने, सिद्धू साहब ने और अन्य लीडर्स ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके उसको नौटंकी करार दिया, और फिर उससे भी बड़ी नौटंकी डब्ल्यू डब्ल्यू एफ चैंपियनशिप जो है वो नूरा कुश्ती की प्रतियोगिता वो कांग्रेस में हुई, जिसका परिणाम सबको पता था, सब जानते थे कि यही परिणाम आने वाला है, लेकिन उन्होंने उन्होंने जो है एक माहौल बनाया और माहौल बना करके नाम डिक्लेयर किया। डिक्लेयर करने के बाद में उनके कैंपेन कमेटी के चेयरमैन ने यह कह दिया कि मैं अब आगे इलेक्ट्रल पॉलिटिक्स से संन्यास ले रहा हूं। जब सेनापति ने ही संन्यास ले लिया तो फिर उस पार्टी का क्या भविष्य होगा, ये आप सब लोग अच्छी तरह से समझ सकते हैं।
आम आदमी पार्टी की यहाँ बहुत चर्चा है पंजाब में, वादे बहुत हो रहे हैं, कोई हजार रुपए देना चाह रहा है, कोई दो हजार रुपए देना चाह रहा है। इन वादों के बीच जो BJP अपना विजन रख रही है, जो आज भी रखा, उन सब के बीच में पब्लिक कैसे डिफरेंशिएट करेगी कौन सा हमारे लिए बेहतर है?
देखिए, आम आदमी पार्टी के प्रोमिसेस को जो दिल्ली के लोगों ने जिस तरह से भुगता है, विद्यालयों का वादा किया गया, कितने स्कूलें बनी, आज आम आदमी पार्टी यहाँ बताने का साहस नहीं कर सकती। दिल्ली के हर घर को पीने का पानी मिलेगा, शुद्ध मिलेगा, यहाँ पंजाब में वादा कर रहे हैं पंजाब में पानी हम देंगे। दिल्ली में कितने लोग पानी के लिए त्राही त्राही कर रहे हैं। मोहल्ला क्लिनिकों की marketing Indian Institute of Management का पढ़ा हुआ मार्केटिंग का आदमी या मार्केटिंग साइंस पढ़ा हुआ आदमी कर सकता है, उससे ज़्यादा अच्छी तरह से यहाँ मोहल्ला क्लिनिक की मार्केटिंग की मीडिया और सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पर उठा करके देख लीजिए पंजाब के मीडिया, दिल्ली के मोहल्ला क्लिनिकों का हालात क्या है, दवाइयों के लोग तरस रहे हैं। यहाँ आकर के पेंशन की बातचीत की, वहाँ आप विधवाओं को दिल्ली में पेंशन नहीं दे पा रहे हो। यहाँ आकर के आप रोजगार की बात करते हो, वहाँ दिल्ली में शिक्षकों को जो है पढ़ा रहे हैं उनको परमानेंट नहीं कर पा रहे हो, उनकी तनख्वाह नहीं दे पा रहे हो। मुझे लगता है कि आम आदमी का जो ये ढकोसला है इसको तो निश्चित रूप से है पंजाब की जनता बहुत अच्छी तरह से जान और पहचान गई है। कभी कहते थे कि हम वैगनार में घूमेंगे, उस गाड़ी के बाहर नहीं निकलेंगे, आज प्राइवेट जेट लेकर के दिल्ली आते हैं और वापस जाते हैं। अरबों रुपए दिल्ली की जनता की कमाई का यहाँ आम आदमी पार्टी जिस तरह से कैंपेन में, एडवर्टीजमेंट में, टीवी एडवर्टीजमेंट खर्च में खर्च करती है, निश्चित ही पूछना तो चाहती है पंजाब की जनता कि ये सब कुछ आपके पास कहाँ से आ रहा है।
सीएम फेस तो उन्होंने भी अनाउंस किया है।
हाँ, नशे से झूमते हुए पंजाब को, नशे में डूबते हुए पंजाब को, नशे में झूमता हुआ मुख्यमंत्री, जनता तय करेगी कि क्या होने वाला है।
वो कहते हैं कि कुछ और है नहीं कहने के लिए, एलिगेशन इस तरह इसलिए लगाते हैं क्योंकि बड़ी ईमानदार एक छवि है और एलिगेशन के नाम पर विरोधियों के पास यही है कहने को।
लेकिन क्या ये एलिगेशन पर्याप्त नहीं है कि जो पंजाब आज नशे की समस्या से जूझ रहा है, जिसके जिस पंजाब की गाथा वीर गुरुओं से लेकर के, जिस पंजाब के शौर्य से लेकर के, जिस पंजाब की राष्ट्रभक्ति से लेकर के, जिस पंजाब की गाथाएं लिखी गई, पंजाब का आदमी सम्मान करता था, उस पंजाब में आज उड़ता पंजाब जैसी मूवीज बनती हैं जो पंजाब के ज़मीनी हालात को और नशे के पंजाब के में नशा की गिरफ्त में किस तरह से पंजाब है ये दिखाती हैं। उस पंजाब में इस तरह के मुख्यमंत्री का चेहरा देना, जस्टिफिकेशन तो पंजाब की जनता को आम आदमी पार्टी के मुखिया केजरीवाल साहब से मांगना चाहिए।
सर, एक सवाल है कि जिस तरीके से BJP की जो स्थिति थी जब ये किसानी आंदोलन चल रहा था, आपके विधायक थे नारंग साहब, उनके साथ दुर्व्यवहार हुआ, ये कहा गया था कि BJP का कार्यकर्ता बाहर नहीं निकल पाएगा वोट लेने के लिए, वहां से आज सरकार बनाने का या जीतने का दावा करना ये कितना यकीनी है?
देखिए, बे, बेशक मैं मानता हूं कि उस समय में इस तरह के हालात पैदा करने की कोशिश की गई थी, इस तरह की भय का एक वातावरण खड़ा किया था गया था कि भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता शायद गांव में पिंड में जाकर के अपनी बात नहीं कह पाएगा। लेकिन जब माननीय प्रधानमंत्री जी ने किसान कानूनों को वापस लिया और जिस मार्मिक अपील के साथ में लिया, जब उन्होंने ये कहा कि मेरे कानून दिए की रोशनी के समान पवित्र थे, लेकिन ये माफी मांगते हुए उन्होंने कहा कि मैं मैं क्षमा चाहता हूं कि हम आपको नहीं समझा पाए, और गुरु पर्व के पवित्र दिन उन्होंने कहा कि मैं ये कानून वापस लेता हूं, इनका आप अपने घर में जाइए, गुरु पर्व मनाइए। उसके बाद में हालात एकदम से बदले। आज उन गांवों में जिनमें इस तरह की आशंका व्यक्त की जाती थी कि गांव भारतीय जनता पार्टी का आदमी नहीं जा पाएगा, आज हजारों की संख्या में लोग खड़े होकर के सरोपा लेकर के, फूल मालाएं लेकर के उनका स्वागत करते हैं, उनको जीत का भरोसा दिलाते हैं, सहयोग का भरोसा दिलाते हैं। हालात बदल गए हैं। मैं आपसे भी कहूंगा कि पिंड में जाकर के लोगों से मिलिएगा, किस तरह से लोग आशा भरी दृष्टि से माननीय नरेंद्र मोदी जी की तरफ देख रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी की तरफ देख रहे हैं। और भारतीय जनता पार्टी ने जिस तरह के संकल्प पत्र जारी किए हैं पंजाब के सर्वांगीण विकास के लिए, पंजाब को नशे से मुक्त करने के लिए, पंजाब को रोजगार से युक्त करने के लिए, पंजाब के किसान और खेत खलिहान में समृद्धि लाने के लिए, पंजाब में इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए, पंजाब के युवाओं को रोजगार के साधन मिले, नए अवसर मिले, उसके लिए एक इकोसिस्टम बनाने के लिए जो भारतीय जनता पार्टी ने संकल्प जारी किए हैं, उन संकल्पों से आज न केवल पंजाब के लोग उत्साहित हैं, अपितु पंजाब के लोग भारतीय जनता पार्टी को बेहतर विकल्प के रूप में चुनने के लिए तैयार खड़े हैं।
लेकिन सर, जो कर्जा माफी की बात आपने भी की, पाँच एकड़ से कम जमीन वालों को, या दूसरे वादे किए हैं, बात ये होती है कि भाई जिस पंजाब पर तीन लाख करोड़ का कर्जा है, इस तरह के वादे मतलब प्रैक्टिकली क्या पॉसिबल हैं, ये सब हो पाए?
लेकिन हमने इसके साथ साथ में जहाँ हमने ये चर्चाएँ की है, वहाँ हमने पंजाब में किस तरह से वहाँ का रेवेन्यू कलेक्शन बढ़े, पंजाब में किस तरह से जो है पंजाब की स्टेट जीडीपी में ग्रोथ किस तरह से हो, पंजाब में किस तरह से इंडस्ट्रियलाइजेशन हो, प्रोसेसिंग कैपेसिटीज बढ़े, ताकि पंजाब में एक्सचेकर के पास में, सरकार के पास में पैसा आए और उसे जो है जनता की भलाई के लिए खर्च किया जा सके। इस सब का हमने एक complete holistic bouquet and plan जो है वो प्रस्तुत किया है।
क्योंकि नवजोत सिंह सिद्धू ने पंजाब मॉडल अपना पेश किया, आम आदमी पार्टी ने अपनी गारंटीज बताई कि वो पंजाब में क्या करेंगे, आप अपना एक बता रहे हैं कि किस अप्रोच के साथ पार्टी ने पूरी तैयारी की है। सवाल वहीं आ जाता है कि सर वादे फिर बहुत बड़े बड़े हैं, लेकिन जनता को चुनना है। पंजाब मॉडल में भी बात ये हो रही है रेवेन्यू कैसे बढ़ेगा, वो गारंटी में ही बता रहे हैं कि रेवेन्यू कैसे बढ़ेगा लिकर से और माइनिंग से, आप भी वही बात कर रहे हैं।
हमने तो न लिकर की बात की है न माइनिंग की बात की है।
रेवेन्यू बढ़ने की,
रेवेन्यू बढ़ाने के लिए लिकर मॉडल जो है वो दिल्ली का केजरीवाल मॉडल है। हर गली में, हर मोहल्ले में, मंदिर के पास, स्कूल के पास था शराब की दुकान खोलना, बच्चों को जो है शराब खरीदने की उम्र को घटाना और साथ ही साथ में विमेन स्पेशल दुकानें खोलना शराब की। ये दिल्ली का मॉडल जो लिकर मॉडल है, नशे में धकेलने का मॉडल है, ये केजरीवाल साहब को मुबारक है। माइनिंग माफिया के माध्यम से रेवेन्यू खुद की बढ़ाना या स्टेट की बढ़ाना, ये पंजाब का मॉडल कांग्रेस को मुबारक है। हमारा मॉडल तो नरेंद्र मोदी जी का मॉडल, मानवीय जीवन में परिवर्तन ला करके उसको सशक्त बना करके उसको संबल प्रदान करके और उसको आगे बढ़ाने का मॉडल है और हम उसी पर पंजाब में जो है वो पूरी ताकत के साथ में काम करेंगे।
पंजाब का सर एक घटनाक्रम, हालांकि वो बात जी बस ए, बस दो सवाल सर आपसे कि जो पाँच जनवरी का वाकया हुआ, आप आप वहीं थे, आप आप कह रहे थे कि बड़ी ऐतिहासिक रैली होगी, हमने आपसे बात भी की थी, लेकिन वो किसी और कारणों से याद की जाती रहेगी।
आप पीएचडी करा रहे हो। निश्चित रूप से याद की जाएगी, काले दिन के रूप में याद की जाएगी, जब देश का प्रधानमंत्री, जो पूरे 135 करोड़ लोगों का प्रधानमंत्री है, उन 135 करोड़ लोगों के प्रधानमंत्री के जीवन को सीमा रेखा से 10 किलोमीटर दूर जिस तरह से खतरे में डाला गया, प्रधानमंत्री की सुरक्षा के साथ में जिस तरह से कॉम्प्रोमाइज किया गया, रैली को फेल करने के लिए पॉलिटिकल वर्कर्स को पुलिस का प्रोटेक्शन देकर के जिस तरह से गाड़ियों को रोका गया, लाखों लोगों को सड़क पर जो है संघर्ष करने के लिए मजबूर किया गया, निश्चित ही वो दिन लोकतांत्रिक इतिहास में काले दिन के रूप में स्मरण किया जाएगा।
आखिरी सवाल सर मेरा, जोधपुर से जालंधर तक की राजनीति कितनी अलग है? दोनों जगह आपके विरोधियों की सरकार है।
लेकिन हालात कुछ कॉमन है। वहाँ भी कांग्रेस पार्टी आपसी विग्रह का शिकार है। पायलट साहब और गहलोत साहब के बीच में जो लड़ाई है, वो लड़ाई पूरे देश में ज़ाहिर है। यहाँ भी कांग्रेस पार्टी आपसी विग्रह का शिकार है। वहाँ दो कोनों की लड़ाई है, यहाँ कई कोनों की लड़ाई है। मुझे लगता है कि इस लड़ाई की सरकार से जनता उकता गई है और कांग्रेस पार्टी जो ऊपर से नीचे तक सब जगह वर्टिकली स्प्लिट है, जनता अब इसको हाशिए पर तो ले आई है, अब हाशिए से भी बाहर करने के मानस बना चुकी है।
बहुत बहुत धन्यवाद सर, आपने वक्त निकाला, हमसे बात की, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you.
केंद्रीय जल शक्ति मंत्री Gajendra Singh Shekhawat MH one prime से एक्सक्लूसिव बातचीत कर रहे थे। इस खास पेशकश में इतना ही, दीजिए इजाजत, नमस्कार।